हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे central government employees, pensioners, family pensioners से रिलेटेड जो कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आए हैं उसके बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे कुछ जीडीएस से रिलेटेड जो टीआरसीएस से रिलेटेड अपडेट है। इसके अलावा जो एक काफ़ी अच्छा अपडेट है जिसमें कि जो central governmentemployees हैं उनके लिए कुछ नया रूल बनने वाला है और वो डीए से रिलेटेड है, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो कुछ ऑफिस ऑर्डर्स हैं, कुछ ऑफिस मेमोरेंडम्स हैं और जैसा कि कल हमने orop से रिलेटेड जो एक अपडेट किया था उससे रिलेटेड अपडेट है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। ये सारे के सारे ऑफिस ऑर्डर है, इसीलिए सबको जानना ज़रूरी है। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, जो पहला अपडेट है वो डीए की सीरीज़ का ये अपडेट है। तमाम जगह पर जो है डीए का इम्प्लीमेंटेशन के ऑर्डर आ चुके थे। अब बेसिकली जो है centralgovernmentemployees में रेलवेज़ के जो भी पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स हैं उनके लिए बेसिकली ऑर्डर है। और इसका बेसिकली जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि एक ऑफिस ऑर्डर है, तो सब्जेक्ट है grant of dearness relief to railway pensioners, family pensioners, और ये जो है रिवाइज्ड है इफेक्टिव फ्रॉम 1/7/2019। ये लेटेस्ट ऑर्डर आया इसमें, और ये सभी के सभी जो है, अ, इम्पोर्टेंट जो है ऑफिसेज को भेज दिया गया है कि इसको जल्दी से जल्दी जो है इसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाए। दूसरा दोस्तों जो है डीए से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। इसको कितनी जल्दी इम्प्लीमेंट किया जाता है, इसमें क्या-क्या कार्रवाई की जाती है, वो एक डिफरेंट चीज़ है। बट अभी बेसिकली जो नया अपडेट या नया ऑर्डर है वो है time interval for revision of dearness allowance. जो डियरनेस अलाउंस का जो टाइम पीरियड है उसको कम करने के लिए, तो बेसिकली ये कहा गया है कि क्योंकि जो ये महँगाई दर काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, cost of living allowance and the cash value of the concession in respect of essential commodities shall be computed. अभी जो है हमारा जो है एक बार जुलाई में, फिर जैन में, जैन जुलाई, अभी इन्होंने कहा है कि it will be computed once before first April and once before first of October in every year to revise the DA. तो अब अल्टीमेटली जो साइकिल थी that is going to change. अब इससे भी कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं है, बट वो टाइम इंटरवल जो है उन्होंने कर दिया है कि फाइनेंशियल ईयर वाला कर दिया है कि एक बार अप्रैल से पहले और एक बार अक्टूबर से पहले जो है रिवाइज होगी, जो कि जुलाई और जैन का साइकिल था। तो बेसिकली ये है, बट इसमें क्या बेनिफिट है, अगर तीन तीन महीने करते तो एक अलग चीज़ थी, बट सेम वही कंसेप्ट है, एक बार अप्रैल से पहले, दूसरी जो है फिर अक्टूबर से पहले।
उसके अलावा दोस्तों, जैसा कि हमने कल orop में बात की थी, वो काफ़ी एक अच्छा पॉजिटिव स्टेप था, जिसमें कि जो है, जो रिवीजन थी एक जुलाई 2019 की वो भी नहीं हुई है, तो वो अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को भेजा जा चुका है एंड वी आर वेटिंग कि भाई अब उसमें क्या नए अपडेट आएंगे। इसके अलावा दोस्तों एक और अपडेट है जो कि जीडीएस में जो है टीआरसीए की कैलकुलेशन होती है उससे रिलेटेड है। तो जो सब्सटीट्यूट हैं उनको बेसिकली जो है अब उनके लिए नया अपडेट है कि उनको जो है टीआरसीए जो है मिनिमम टीआरसीए वेजेस के अकॉर्डिंग मिलेगा और वो भी डेट फाइनल कर दिए एक सात दो हज़ार अठारह। तो दोस्तों ये थे कुछ आज के इम्पॉर्टेंट अपडेट्स सभी central government employees, pensioners, family pensioners के लिए और ख़ासकर रेलवे डिपार्टमेंट के लिए। और डीए में जो अभी जो डीए का टाइम पीरियड के बारे में बात की जा रही है कि जो अभी जो है दो साइकिल चलता है जुलाई और जनवरी, उसको चेंज करने के लिए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। कुछ आपके पास जो है अगर इन चीज़ों से रिलेटेड अपडेट है, क्योंकि बहुत सारे एक्स सर्विस मूवमेंट्स हैं जहाँ पे ये कुछ काम हो रहे हैं, तो ज़रूर शेयर कीजिए जिससे कि बाकी सब लोगों को पता चल सके। Thank you for watching this video.